हेलो फ्रेंड, नमस्कार, आप सबका स्वागत है आपका चैनल civil engineer Bikash में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एक इक्कीस सौ स्क्वायर फीट का घर में हम लोग internal wall area plus ceiling area हम लोग plaster करेंगे तो इसमें हमारा सीमेंट, सैंड और लेबर खर्चा कितना आएगा इसी वीडियो में आज हम बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों चलिए हमारा वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो बिल्टअप एरिया हो गया हमारा इक्कीस सौ स्क्वायर फीट का हमारा बिल्टअप एरिया है। थंब रूल के हिसाब से हमारा ceiling area same as floor area. तो यहाँ पर हमारा सीलिंग एरिया कितना हो जाएगा इक्कीस सौ स्क्वायर फीट। तो यहाँ पे हम लोग इंटरनल वाला एरिया भी हम लोग निकालेंगे। तो इंटरनल वाला एरिया हम लोग कैसे निकालेंगे, तो आज पर थंब रूल के हिसाब से सीलिंग एरिया जितना है उसका 3.5 टाइम आप लोग इंक्रीज कर देंगे तो आप लोग का इंटरनल वाला एरिया आ जाएगा। तो इक्कीस सौ स्क्वायर फीट इंटू थ्री करेंगे तो सात हज़ार तीन सौ पचास स्क्वायर फीट आप लोग का आ जाएगा इंटरनल वाल एरिया। ठीक है, तो टोटल एरिया आप लोग निकालेंगे तो टोटल एरिया हो गया हमारा कितना, wall area plus ceiling area. तो वॉल एरिया हो गया हमारा सात हज़ार तीन सौ पचास square feet plus ceiling area हो गया आप लोग का इक्कीस सौ स्क्वायर फीट। तो दोनों को मिलाएंगे तो हमारा नौ हज़ार चार सौ पचास स्क्वायर फीट आप लोग का आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग जो plaster करेंगे, plaster का रेशियो रहेगा हमारा इंटरनल वॉल plaster के लिए हम लोग वन इस टू सिक्स और एक्सटर्नल plaster के लिए वन इस टू फोर रखेंगे। तो वन इस टू सिक्स में हमारा एक भाग आप लोग का सीमेंट रहेगा तो छः भाग आप लोग का बालू रहेगा, और वन इस टू फोर में हमारा एक भाग आप लोग का सीमेंट रहेगा तो चार भाग आप लोग का बालू रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग जो थिकनेस रखेंगे, इंटरनल वॉल का थिकनेस जो रहेगा हमारा दस से पंद्रह एम एम रहेगा, और एक्सटर्नल वॉल के लिए हम लोग पंद्रह से बीस एम एम रखेंगे, और सीलिंग के जो रहेगा हमारा आठ एम एम रखेंगे। तो टोटल एरिया हो गया हमारा कितना, नौ हज़ार चार सौ पचास स्क्वायर फीट का एरिया है। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर मीटर हम लोग कन्वर्ट करेंगे। तो नौ हज़ार चार सौ पचास divided by ten point seven six four करेंगे तो हमारा आठ सौ सतहत्तर पॉइंट नाइन टू स्क्वायर मीटर आप लोग का आ जाएगा। तो कोई भी स्क्वायर फीट को आप लोग स्क्वायर मीटर में कन्वर्ट करना है तो ten point seven six four में आप लोग डिवाइडेड कर दीजिएगा, तो ये आप लोग का स्क्वायर मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग जो थिकनेस रखेंगे इंटरनल वाल plaster का बारह एम एम रखेंगे। तो यहाँ पे हमारा मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो zero point zero one two metre आप लोग का आ जाएगा। और यहाँ पे हम लोग जो मोटर मिक्स रेशियो रखेंगे वन इस टू फोर रखेंगे, जिसमें हमारा एक भाग सीमेंट है होगा तो चार भाग हमारा बालू होगा। यहाँ पे आप लोग वन इस टू सिक्स भी ले सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा वॉल्यूम ऑफ मोटर निकालेंगे तो एरिया इंटू थिकनेस चाहिए। तो एरिया हो गया हमारा आठ सौ सतहत्तर point nine two into zero point zero one two आप लोग का हो गया थिकनेस। तो टोटल का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो ten point five three kilometre आप लोग का आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये हो गया आप लोग का वेट वॉल्यूम। इसको हम लोग ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करेंगे तो ten point five three into one point three three हम लोग मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो चौदह किलोमीटर आप लोग का आ जाएगा। ठीक है, तो सीमेंट का क्वान्टिटी हमारा कितना है, कैसे निकालेंगे उसको, तो उसके लिए फार्मूला क्या है, dry volume into cement ratio divided by total mortar ratio. तो ड्राई वॉल्यूम हो गया हमारा चौदह इंटू सीमेंट रेशियो हो गया आप लोग का one divided by total mortar ratio हो गया आप लोग का फाइव। तो यहाँ पे आप लोग का आ जाएगा टू पॉइंट एट किलोमीटर आप लोग का आ जाएगा सीमेंट। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सीमेंट को हम लोग क्यू मीटर निकाल दिए, उसको हम लोग क्या करना पड़ेगा, केजी में हम लोग निकालना पड़ेगा, तो कितना केजी हमारा लगेगा। तो यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि चौदह सौ चालीस के जी पर मीटर को आप लोग का होता है क्या सीमेंट का डेंसिटी। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, केजी में निकालेंगे। तो केजी में निकालने के लिए हमको चाहिए वॉल्यूम और डेंसिटी चाहिए। तो वॉल्यूम हो गया हमारा 2.8, डेंसिटी हो गया हमारा 1440, तो इसको मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो 4032 के जी आप लोग का आ जाएगा सीमेंट, ठीक है। तो एक बैग सीमेंट में आप लोग का 50 के जी आता है। तो नंबर ऑफ सीमेंट बैग हम लोग निकालेंगे तो चार हज़ार बत्तीस डिवाइडेड बाई पचास करेंगे तो आप लोग का 81 बैग आप लोग का आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग सीमेंट का रेट हम लोग चार सौ रुपये हम लोग मान के चलते हैं। तो यहाँ पे आप लोग का eighty one into four hundred करेंगे तो बत्तीस हज़ार चार सौ रुपये आप लोग को सीमेंट का कॉस्ट देना पड़ेगा। उसके बाद हमारा आता है क्या सैंड। तो सैंड का क्वान्टिटी हम लोग निकालेंगे। तो सैंड का क्वान्टिटी निकालने के लिए हमारा फार्मूला क्या है, dry volume into sand ratio divided by total mortar ratio. तो ड्राई वॉल्यूम हो गया हमारा चौदह इंटू सैंड रेशियो हो गया हमारा four divided by total mortar ratio हो गया हमारा फाइव। तो यहाँ पे आप लोग का आ जाएगा ग्यारह पॉइंट टू क्यू मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, यह आप लोग का क्यू मीटर में है, उसको हम लोग शेप में कन्वर्ट करेंगे। तो शेप में हम लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो eleven point two into thirty five point three one four seven करेंगे तो तीन सौ पंचानवे पॉइंट फाइव टू शेप आप लोग का आ जाएगा। तो कोई भी क्यू मीटर को आप लोग शेप में कन्वर्ट करना है तो उसको आप लोग thirty five point three one four seven आप लोग मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, तो ये आप लोग का सी एफ टी में आ जाएगा। तो सैंड का रेट हमारा कितना आ जाएगा, तीन सौ पचानवे point five two into fifty five करेंगे तो इक्कीस हज़ार सात सौ चौवन रुपये आप लोगों को देना पड़ेगा सैंड का कॉस्ट, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है क्या, लेबर कॉस्ट। तो लेबर कॉस्ट हमारा कितना पड़ेगा, तो आप लोग का इंटरनल वाला एरिया प्लस सीलिंग एरिया दोनों मिला के आप लोग का था नौ हज़ार चार सौ पचास स्क्वायर फीट। तो यहाँ पे हमारा जो लेबर लेगा पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, तो नौ हज़ार चार सौ पचास इंटू पंद्रह करें तो एक लाख इकचालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये आप लोगों को पड़ेगा लेबर का कॉस्ट, ठीक है। तो एक इक्कीस सौ स्क्वायर फीट के घर में हम लोग इंटरनल वाला एरिया प्लस सीलिंग एरिया दोनों का हम लोग प्लास्टर करेंगे तो हम लोग को सीमेंट, सैंड, लेबर तीनों मिला के हम लोग को एक लाख पचानवे हज़ार नौ सौ चार रुपये आप लोग को पड़ेगा। तो ये कॉस्ट आप लोग का लोकेशन के ऊपर डिपेंड करता है, जो कि आप लोग का किसी भी लोकेशन में आप लोग का मटेरियल और लेबर दोनों सस्ता मिलेगा तो ये ये जो रेट है वो कम होगा और आप लोग खर्चा भी कम होगा। और कोई भी लोकेशन में आप लोग का मटेरियल और लेबर दोनों महंगा मिलेगा तो ये रेट आप लोग का ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।